आज का ये वीडियो उन सभी स्टूडेंट के लिए हेल्पफुल होने वाला है जो आने वाली Railway Pharmacist और सभी फार्मा रिगार्डिंग एग्जाम की तैयारी कर रहे हैं। जी हाँ, आज के इस वीडियो लेक्चर में हम सब्जेक्ट वाइज स्टडी करेंगे कि सर किसी सब्जेक्ट को कैसे पढ़ना है। फॉर एग्जाम्पल सर हम फार्माकोग्नोसी की बात करें, उसको कैसे पढ़ना है, सारी ड्रग हमें कैसे याद रह सकती है, इसके बारे में कंप्लीट बात करेंगे। वीडियो पूरा सुनना बहुत ही हेल्पफुल है। Hello everyone, welcome to my channel Amar Sayar Academy, this is Himanshu. आप उस चैनल पे हैं जहां आपको pharma regarding news update, vacancy update, video lecture, study regarding video सब कुछ मिलता है आपको हमारे चैनल Amar Sayar Academy. और अब से आप हमारी मोबाइल एप्लीकेशन डाउनलोड कर सकते हैं जहां Pharmacist Exam की प्रिपरेशन, टेस्ट सीरीज, Study Material सब कुछ अवेलेबल है। जैसा कि आप सभी जानते हैं सर, हम किसी भी कंपटीशन एग्जाम की तैयारी करते हैं तो यहां पे हमें यह समझना जरूरी है कि किसी सब्जेक्ट को किस हिसाब से पढ़ना जरूरी है। जैसे कि हम सभी जानते हैं सर, फार्माकोग्नोसी है, फार्माकोलॉजी है, फार्मास्यूटिक्स है, या फिर अपना जूरिस्प्रूडेंस हो गया। सब्जेक्ट के अकॉर्डिंग हमारी स्ट्रेटजी जो है वो बदल जानी चाहिए, यानी कि सब्जेक्ट के हिसाब से हमें चीजों को याद रखना है। सर याद कैसे रखना है, तो जैसा कि आप प्रीवियसली फार्माकोग्नोसी के कोई भी क्वेश्चन उठा के देखेंगे, चाहे वो Railway Pharmacist में आ रहे हैं, ईएसआईसी, एम्स, किसी में भी आ रहे हैं, यहां पे ध्यान रखना इस सब्जेक्ट का भी वेटेज बहुत ही अच्छा है एज पर Railway Pharmacist को देखते हुए और अदर भी फार्मा एग्जाम को देखते हुए। सर इस सब्जेक्ट को पढ़ना कैसे है, तो देखिए सिंपल सी बात है, फार्माकोग्नोसी में हम सभी जानते हैं सर प्लांट जो है, यानी कि कुछ एक ऐसे इंपॉर्टेंट प्लांट है जिनके रैपिडली क्वेश्चन जो है वो प्रीवियस ईयर एग्जामिनेशन में आप देख सकते हैं। कहने का मतलब ये है जो इंपॉर्टेंट है लगभग लगभग 80 से 90% वही क्वेश्चन ज्यादा से ज्यादा रिपीट होते हैं। तो क्यों ना हम एक सिस्टमेटिक वे से इसको याद करें ताकि हमें चीजें याद भी रहे और मेन एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से ये बहुत ही ज्यादा इंपॉर्टेंट रहे। देखिए सीधी सी बात है, अगर हम सिस्टमेटिक वे से प्लान करेंगे तो हर कोई एग्जाम आप क्लियर कर पाएंगे, आपको बस सोचने की जरूरत है। अगर आप फार्माकोग्नोसी की कोई भी बुक उठा के देखेंगे, इतनी बड़ी बुक है, हमें यह भी समझना है कि पढ़ने के साथ हमें चीजों को याद भी रखना है। तो याद रखने के लिए हम एक स्ट्रेटजी से पढ़ाई करेंगे तो वो चीजें याद रहती है। कैसे सर, इसको थोड़ा सा एलिबरेट करेंगे तो यहां पे मैं एक एग्जांपल ले लेता हूं कि मोस्टली हम देखते हैं सर फार्माकोग्नोसी की जब हम बात करते हैं तो आपका ग्लाइसो, ग्लाइकोसाइड हो गया, एल्कोलॉइड्स हो गया, इनमें से काफी ज्यादा क्वेश्चन आते हैं और ये जो इंपॉर्टेंट क्वेश्चन आप देख पा रहे हैं लगभग लगभग इन्हीं ड्रग से आता है। जैसे कि आपका सीना हो गया सर, है ना, डिजिटैलिस हो गया, जिनसिन हो गया, लिक्विराइस हो गया, अर्गोट में से तो बहुत ही ज्यादा इंपॉर्टेंट है भैया, राउल्फिया हो गया, विनका हो गया, ओपियम हो गया, इनमें से रैपिडली क्वेश्चन जो है वो आते हैं। सर इनको पढ़ना कैसे है, तो जैसा कि मैंने आपको बताया कि आप कोई भी टॉपिक ले रहे हैं, चाहे वो एल्कोलॉइड्स हो, ग्लाइकोसाइड हो, कोई भी टॉपिक है, आपको यहां से जो इंपॉर्टेंट ड्रग है उनको सेलेक्ट करना पड़ेगा। जैसे सपोज टू बी मैं डिजिटैलिस या सेना की बात कर रहा हूं, यहां पे आपको एक पूरा पूरा चार्ट बनाना पड़ेगा प्रॉपर वे में, जिसमें सबसे पहले आपको क्या लिखना है सर, ड्रग का नाम लिख लेना है। सर सबसे पहले हमें याद होना चाहिए कि सेना में क्या केमिकल कंस्टिट्यूएंट है। This is the most important point. और इसी के साथ हमें उसकी फैमिली याद होनी चाहिए, सर किस फैमिली से वो बिलोंग करता है। ध्यान रखना, फैमिली और केमिकल कंस्टिट्यूएंट मोस्ट इंपॉर्टेंट है, क्योंकि हम जो मेन पढ़ रहे हैं, किस कारण वो ड्रग हम पढ़ रहे हैं, क्योंकि उसके केमिकल कंस्टिट्यूएंट के कारण। कुछ तो उसने, कुछ तो कुदरत ने इसको मेडिसिन प्लांट क्यों बनाया है, क्योंकि ऐसा केमिकल कंस्टिट्यूएंट उसमें है जो कि मेडिसिनल यूज है। तो ये सबसे इंपॉर्टेंट है। नेक्स्ट सर केमिकल टेस्ट है ना, chemical test sir senna chemical constituent ये है, फैमिली ये है, केमिकल टेस्ट ये है, सर यूज क्या है सेना का, और यूज भी, यूज में कौन सा पार्ट यूज आ रहा है, सर लीव यूज आ रही है, रूट यूज आ रही है, जड़ कौन सा पार्ट जो है प्लांट का वो यूज आ रहा है, मोस्ट इंपॉर्टेंट। और next to next iodine values, acid value, sulphonic acid value, ये भी आप थोड़ा बहुत समझते हुए आगे बढ़ सकते हैं। सीधी सी बात है सर, कोई भी हम ड्रग का ले रहे हैं, किसी भी ड्रग को हम पढ़ रहे हैं, हमें उसको एक सिस्टमेटिक चार्ट प्लान में जो है बना के हुए आगे बढ़ना है, जिससे कि चीजें हमें सारी की सारी याद है। तो चीजों को आपको इस हिसाब से पढ़ना पड़ेगा। इसके लिए मैं आपको यहाँ पे फार्माकोग्नोसी की ये जो पीडीएफ है इससे समझा दूंगा कि किस हिसाब से हमने चीजों को इस हिसाब से समराइज किया है जो आपके मेन एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से इंपॉर्टेंट है, और चीजों को किस हिसाब से हमें याद रखना है। चाहे कोई भी स्टूडेंट किसी भी सब्जेक्ट को पढ़ रहा है, आप एग्जाम्पल के तौर पे यहाँ पे समझ सकते हैं। जैसे कि मैं एल्कोलॉइड्स की बात कर रहा हूं तो यहाँ पे थोड़ी डेफिनेशन, थोड़ा हिस्ट्री हो गया, यहाँ पे उसका क्लासिफिकेशन हो गया, sir chemical test of alkaloids, sir property क्या क्या है, सर एल्कोलॉइड्स बायोसिंथेसाइज, और यहाँ पे सिनोनिम ऑफ इंपॉर्टेंट ड्रग, यहाँ पे हमें यह भी पता है सर काफी सारे ड्रग के सिनोनिम जो है वो रैपिडली क्वेश्चन जो है वो आते हैं। और नेक्स्ट मोस्ट इंपॉर्टेंट देखिए फार्माकोग्नोसी स्कीम ऑफ ड्रग, यानी कि अर्गोट है, उसका कौन सा पार्ट यूज आ रहा है, बायोलॉजिकल सोर्स कौन सा है, फैमिली कौन सी है, एक्टिव कंस्टिट्यूएंट कौन सा है और यूज क्या है। ये टेबल जो है उसको इतना सिस्टमेटिक वे से इसको हमने बनाया है। तो इस हिसाब से आपको चीज़ों को प्लान करते हुए आगे बढ़ना है, इस हिसाब से चीज़ों को समराइज करते हुए आगे बढ़ेंगे तो डेफिनेटली चीज़ें आपके सामने रहेगी, अच्छे से याद भी हो जाएगी और पॉइंट वाइज पॉइंट जो है वो चीज़ों को डायरेक्टली आपको याद करना रहेगा। तो जी हाँ मित्रों, जो भी इंटरेस्टेड स्टूडेंट है, ये जो हमारी मेहनत है, मतलब कि प्रॉपर वे में जैसा स्टूडेंट को रिक्वायरमेंट है वो सभी का सभी आप जो है ये Study Material जो देख रहे हैं ये हमारी मोबाइल एप्लीकेशन पे अवेलेबल है। जो भी स्टूडेंट Railway Pharmacist या आने वाली किसी भी फार्मासिस्ट की तैयारी कर रहे हैं, यहाँ पे हमारी मोबाइल एप्लीकेशन पे one of the best study material available है। जैसा कि मैंने आपको बताया, इस हिसाब से सिस्टमेटिक वे से हमने उस कंटेंट को स्टूडेंट के रिक्वायरमेंट के हिसाब से बनाया है और मैं डेफिनेटली बोल सकता हूँ ये पीडीएफ आप प्रॉपर वे में पढ़ के जाएंगे तो डेफिनेटली आपको सभी फार्मासिस्ट एग्जाम में ये हेल्पफुल होने वाली है, जैसा कि मैंने सिस्टमेटिक वे से बताया। ठीक है जी, तो यहां तक चीजों को हमने समझने की कोशिश की। तो लगभग लगभग चीजों को आप लोगों को समझ में आ गया होगा कि किसी भी सब्जेक्ट को हम पढ़ रहे हैं तो कैसे सिस्टमेटिक वे से उसकी रिक्वायरमेंट को समझते हुए हमें प्रॉपर वे में पढ़ना है, क्योंकि ये एमसीक्यू बेस्ड क्वेश्चन पेपर है, हमें यहाँ पे लिखना नहीं है, पेज नहीं भरने हैं, टू the point जो है हमें याद करना चीजें जरूरी है, क्योंकि आंसर तो हमारे सामने ही है, मोर देन करेक्ट कौन सा है इसको टिक करते हुए आगे बढ़ना है। ठीक है जी, तो यहां तक हो गई सिस्टमेटिक वे से कोग्नोसी को कैसे पढ़ें। चलो आपकी कैसी कुछ तैयारी है तो एक सवाल है, उसका आंसर आप जो है कमेंट बॉक्स में जरूर बताना कि सर इंडियन सेफ्रॉन जो है वो किसको बोलते हैं। आप सभी को हालांकि पता होगा, जिनको नहीं पता है पता है कमेंट में जरूर बताएं। डेफिनेटली ये भी इंपॉर्टेंट सवाल है और पुराने किसी फार्मासिस्ट पेपर में ही आया हुआ है। चलिए जी, कैसा लगा आपको इन्फॉर्मेशन जरूर बताएं कमेंट सेक्शन में। और हाँ, आने वाले समय में pharmacology, pharmacognosy, pharmaceutics, pharma analysis, इन सभी सब्जेक्ट की इंपॉर्टेंस को देखते हुए भी कैसे कुछ याद रखना है इसके ऊपर भी हम बात करते रहेंगे। कैसा लगा इन्फॉर्मेशन जरूर बताएं कमेंट सेक्शन में। लाइक करें, शेयर करें, सब्सक्राइब करें। Keep watching, stay tuned.